गाइस, आज का वीडियो एक प्रोडक्ट रिव्यू वीडियो है जिसमें आप लोगों की भारी डिमांड पे मैं कवर करूंगा QNT prime whey। बहुत सारे लोगों ने जो है इसके केसर काजू पिस्ता फ्लेवर की डिमांड की है। उन्होंने बोला कि सर प्लीज़ अपने रिव्यू सीरीज़ में QNT prime whey का केसर काजू पिस्ता फ्लेवर को आप ज़रूर कंसिडर करें। तो गाइज़, सबसे पहले आप लोगों को कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। देखिए, आज तक लाइफ में मैंने जितने भी प्रोटीन कंज्यूम किए हैं उसमें से ये सबसे टेस्टी प्रोटीन मुझे लगा है। आज तक का सबसे टेस्टी प्रोटीन ये मुझे लगा है। इसमें जो है आ, काजू, केसर, पिस्ता के रियल पीसेस हैं, तो जब आप इसे पीते हैं तो आपको एक और अच्छा एक्सपीरियंस ये जो है प्रोवाइड करता है। अगर आप लोगों ने कभी अमूल की काजू या केसर पिस्ता वाली आइसक्रीम खाई होगी तो ये एग्जैक्टली सिमिलर टेस्ट करता है। ऐसा लगता है उस आइसक्रीम को किसी ने मेल्ट कर दिया है और आप लोगों को शेक के फॉर्म में दे दिया है। तो टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है, पर कुछ चीज़ें मुझे इस प्रोडक्ट को लेके थोड़ी बहुत नेगेटिव लगी जो मुझे QNT से एक्सपेक्टेड नहीं थी। खैर, हम डिटेल में उसे अपने रिव्यू वीडियो में आज कवर करेंगे। सबसे पहले हम कंपनी के इंट्रोडक्शन के बारे में जानते हैं। तो QNT जो है वो एक इंटरनेशनल कंपनी है, ये एक यूरोप बेस्ड कंपनी है। इन्होंने 1991 में यूरोप में एक छोटे से गराज में अपनी कंपनी स्टार्ट की थी और फिर धीरे धीरे प्रोग्रेस करते करते इन्होंने state of the art manufacturing facility जो है ओपन कर ली। QNT जो है वो more than sixty countries, more than sixty different countries में अपना प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूट करता है और इनके पास मोर देन 300 प्रोडक्ट्स है अपने स्टॉक यार्ड में, ताकि आपको वैरायटी ऑफ न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स ये ऑफर कर पाएँ, जैसे कि प्रोटीन बार्स हो गया, पाउडर्स हो गए, कैप्सूल्स हो गए, एक्सेट्रा। तो ये हो गई QNT के बारे में बात। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में कि इस प्रोडक्ट को कौन सी कंपनी इंडिया में मैन्युफैक्चर करती है। तो यहाँ पे मुझे एक चीज़ बहुत ही अजीब लगी। अगर आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे तो उन्होंने लिखा है कि QNT इसे खुद QNT sport India private limited Dehradun में मैन्युफैक्चर करता है। देखिए, नॉर्मली हम सब लोगों ने ऐसा देखा है कि जितनी भी इंटरनेशनल कंपनीज होती हैं जो इंडिया में अपना वे प्रोटीन बनवाती हैं वो किसी थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से अपना वे प्रोटीन बनवाती हैं, मतलब वो इंडिया में किसी कंपनी को अपना मैन्युफैक्चरिंग आउटसोर्स कर देती हैं। पर यहाँ पे QNT ने लिखा है कि ये खुद QNT sport India private limited Dehradun की फैसिलिटी में इसे मैन्युफैक्चर कर रही हैं। तो मैंने इस चीज़ को फाइंड आउट करने के लिए इनका F S S A I licence number जो है गवर्नमेंट पोर्टल में डाला और जब मैंने ये लाइसेंस नंबर डाला, इनका जो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर है वो डाला, तो उस पोर्टल में, गवर्नमेंट के पोर्टल में ऐसा दिखाया गया कि ये जो कंपनी है, ये जो लाइसेंस नंबर जिस कंपनी से बिलोंग करता है उस कंपनी का नाम न्यूट्रावेल प्राइवेट लिमिटेड है।
अभी पता नहीं यहाँ पे QNT ने न्यूट्रावेल प्राइवेट लिमिटेड को ना डिस्क्लोज करके अपना ही नाम न्यूट्रावेल की जगह क्यों लिख दिया है, मुझे नहीं पता कि क्या रिलेशन है भाई ऐसा कि QNT ने अपना नाम लिखा है। एनीवेज, हम न्यूट्रावेल प्राइवेट लिमिटेड की अगर हम बात करें तो ये साढ़े तीन साल पुरानी कंपनी है और ये प्रो एथलीट्स, एक और ब्रांड है प्रो एथलीट्स, आप लोगों ने सुना होगा, उसके लिए वे प्रोटीन बनाती हैं। और किसके किसके लिए बनाती हैं वो मुझे नहीं दिखा गया, पर इतना पता चला कि न्यूट्रावेल जो है प्रो एथलीट्स के लिए बनाती है, तो वो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। तो गाइज़ ये मोटी मोटी बात हो गई जो है मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में और QNT as a brand के बारे में। अब हम सीधे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंग्रीडियंट्स के बारे में। इंग्रीडियंट्स बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं करूंगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो इसमें लिखी है वो आप लोगों को ऑलरेडी अपने पहले के रिव्यू वीडियो में बता चुका हूं। फिलहाल आप इतना जान लीजिए कि इसमें जो प्रोटीन एक्सट्रैक्ट किया गया है वो वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट, जो कि इसका प्राइमरी सोर्स है, वे प्रोटीन कॉन्सेंट्रेट से किया गया है, whole milk powder, whey protein isolate और स्किम्ड मिल्क पाउडर से किया गया है। ठीक है, उसके आगे आप लोगों को मेरे इंग्रेडिएंट्स दिख ही रहे होंगे, पिस्ता पिस्ता है, कैश्यू है, थिकनर्स है, natural nature identical saffron flavour है, डाई पोटेशियम हाइड्रोजन फॉस्फेट है, एंटी केकिंग एजेंट जो कि लंप ना फॉर्म हो उसके लिए डाला जाता है, आर्टिफिशियल स्वीटनर है, सैफरॉन यानी कि केसर हो गया आ, वो डाला गया है, और डाइजीजाइम, डाइजीजाइम जो कि पांच डाइजेस्टिव एंजाइम्स का ब्लेंड होता है उसका भी इस्तेमाल किया गया है। तो ये मोटी मोटी बात हो गई इंग्रेडिएंट्स की। इंग्रेडिएंट्स में इनके भी लेसिथिन मिसिंग है, सोय लेसिथिन का इस्तेमाल किया है या सनफ्लावर लेसिथिन का इस्तेमाल किया है, वो ये डिस्क्लोज नहीं करते, जो कि करना चाहिए, पर एनीवेज जो चीज़ है वो चीज़ है। बात करते हैं इसके फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। तो QNT ने यहाँ साफ साफ लिख रखा है कि इनका जो फिल्ट्रेशन मेथड है वो अल्ट्रा फिल्टर्ड मेथड है। अल्ट्रा फिल्टर्ड जो है एक जो है लो टेम्परेचर मेथड होता है जिसमें हीट का और केमिकल प्रोसेस का इस्तेमाल नहीं किया जाता, मतलब केमिकल एजेंट नहीं डाले जाते, तो इससे आपका प्रोटीन जो है नेचुरल होता है, डीनेचर्ड नहीं होता। आयन एक्सचेंज एक ऐसा मेथड है जिसमें केमिकल का उपयोग होता है, उससे आपका प्रोटीन डीनेचर्ड हो जाता है। तो इसमें ऐसी कोई भी शिकायत नहीं है, ये नेचर्ड प्रोटीन है, इसमें मौजूद सब फ्रैक्शंस और इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो है बरकरार रहेंगे, जो कि आपको नेचर्ड वे में मिलते हैं। बात करते हैं इसके न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन के आगे, तो इसका जो सर्विंग साइज है वो 36 ग्राम का है, एक स्कूप 36 ग्राम का इसका है, जिसमें आपको प्रोटीन कंपनी 67% ऑफर करती है, यानी कि 24 ग्राम्स प्रोटीन ऑफर करती है। कार्बोहाइड्रेट पर सर्विंग थोड़ा सा ज़्यादा है, 6.5 ग्राम्स, फैट 1.8 ग्राम्स। तो ये हो गई न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में बात। इन्होंने अपना अमीनो एसिड प्रोफाइल जो है वो डिस्क्लोज कर रखा है, पर मेरे पास जो बॉक्स है जो मैंने अमेजॉन से ख़रीदा है और मैंने QNT seller directly, QNT seller को चूज़ करके डायरेक्टली अमेजॉन से मंगवाया है, तो मेरे लेबल में ना अमीनो एसिड प्रोफाइल ही गलत दी हुई है, मतलब लेबल मिस्टेक दिया हुआ है जो मैं QNT से एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। अगर आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे तो इनका जो प्रोफाइल है अमीनो एसिड का, उसमें आप देखिए कि कुछ अमीनो एसिड जैसे एल अलानाइन हो गया तो वो 36 ग्राम्स में 990 ग्राम्स दिख रहा है, मतलब एक इसको 36 ग्राम्स की है उसमें 990, 990 ग्राम्स यानी अप्रॉक्सीमेटली 1 केजी आपको एल अलानाइन मिल रहा है। तो ये इनका लेबल जो है गलत है, जो कि मैं काफ़ी शॉक हुआ, पर मैंने अमेज़ॉन पे जब जाके देखा तो शायद इन्होंने वहाँ पे स्क्रीनशॉट अपडेट कर दी है। तो अमेज़ॉन पे जो इनका अमीनो एसिड का प्रोफाइल का इमेज है उसे अगर मैं कैलकुलेट करता हूँ तो इनके पर सर्विंग अमीनो एसिड प्रोफाइल का टोटल 25.2 ग्राम्स आता है और इनके पर सर्विंग प्रोटीन जो ये क्लेम करते हैं वो 24 ग्राम्स है। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल और प्रोटीन कंटेंट क्लेम में कोई भी दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं इसके टेस्ट के बारे में। तो गाइस जैसे कि मैंने कहा टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है। अगर आपको केसर काजू पिस्ता जैसे फ्लेवर पसंद हैं तो आप 100% इसको थम्स अप देंगे, आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट के मामले में। अब गाइस बात कर लेते हैं सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में भी। तो देखिए guys I am very sorry क्योंकि मेरे पास जो है आ, बहुत ही कम प्रोटीन पाउडर बचा है, तो मैं आप लोगों को सर्विंग साइज एक्यूरेसी नहीं दिखा सकता, आ, इसलिए I am sorry. Mixability की हम बात कर लेते हैं। तो अगर हम बात करें मिक्सेबिलिटी की, तो मिक्सेबिलिटी इस प्रोडक्ट की बहुत ही अच्छी है। 10 से 15 सेकंड में आपको स्मूथ और लम्फी शेक मिल जाएगा। बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में भी। तो गाइस जैसे मैं आप लोगों को वीडियो के बिगिनिंग में बता चुका हूं कि मैंने इसे अमेजॉन से ऑर्डर किया था। अमेजॉन पे जो सेलर इसे बेच रहा था वो QNT खुद ही था और मैंने इसका वन के जी का बॉक्स ऑर्डर किया है। इसका वन के जी का बॉक्स मुझे गया two thousand three hundred and fifty rupees का, जिसमें आते हैं टोटल 27 सर्विंग्स। तो उस हिसाब से अगर आप पर सर्विंग का प्राइस कैलकुलेट करेंगे तो आपको इसकी एक सर्विंग 87 रुपीज़ की जाएगी, जिसमें आपको company 24 grams flavoured protein offer करती है। गाइस अब बात कर लेते हैं इस प्रोडक्ट की लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में भी, मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में भी। तो मैंने इस प्रोडक्ट की दो लैब टेस्ट रिपोर्ट कराई है। दो लैब टेस्ट रिपोर्ट कराने का पर्सपेक्टिव ये था कि जो मेरी पहली N A B L accredited lab test report थी उसमें इसका प्रोटीन परसेंटेज कम पाया गया, जो कि मेरे लिए शॉकिंग था। शॉकिंग इसलिए क्योंकि QNT एक इंटरनेशनल ब्रांड है, काफ़ी पहले से है मार्केट में, अच्छा ब्रांड भी है। तो मुझे लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट गलत है। हालांकि मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट कभी गलत नहीं होती, पर आप लोगों तक गलत इन्फॉर्मेशन ना जाए इसलिए मैंने क्रॉस चेक करने के लिए अपने पैसे दोबारा खर्च किए और इसे एक और N A B L lab में दिया और वहाँ भी जो है इसमें प्रोटीन कम पाया गया। मेरी पहली N A B L lab test report के अनुसार आपको इसकी पर सर्विंग में मिलेगा 19.7 ग्राम्स प्रोटीन और मेरी दूसरी N A B L lab test report के अनुसार आपको इसकी पर सर्विंग में मिलेगा 19.9 ग्राम्स प्रोटीन। सो अप्रॉक्सीमेटली दोनों ही लैब टेस्ट रिपोर्ट में आ, इसका जो प्रोटीन कंटेंट पाया गया है वो पर सर्विंग 20 ग्राम्स पाया गया है, मतलब कंपनी क्लेम से 4 ग्राम कम पाया गया है। ठीक है गाइज, अब बात कर लेते हैं इस प्रोडक्ट के कुछ पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स के बारे में। तो सबसे पहला पॉजिटिव ये है कि QNT as a brand काफ़ी अच्छा है, एस्टैब्लिश्ड है, यूरोप का ब्रांड है, इंटरनेशनली नोन भी है, तो वो हम पहला पॉजिटिव में कंसिडर करेंगे। दूसरा पॉजिटिव, इन्होंने अपना फिल्ट्रेशन मेथड डिस्क्लोज कर रखा है जो कि नेचुरल फिल्ट्रेशन मेथड है। तीसरे पॉजिटिव के बारे में बात करूं तो टेस्ट, अगर आप कोई ऐसे बंदे हैं जो टेस्ट के लिए वे प्रोटीन चाहते हैं तो इससे अच्छा टेस्ट आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा केसर काजू पिस्ता फ्लेवर में। बात करें चौथे पॉजिटिव के बारे में तो हाँ, इस प्रोटीन में रियल काजू पिस्ता के पीसेस डाले गए हैं जो कि आपके ड्रिंकिंग एक्सपीरियंस को और भी इन्हेंस करता है। और बात करते हैं सबसे लास्ट पॉजिटिव के बारे में तो क्यू एन टी जो है काफ़ी यूनिक फ्लेवर्स में अपना ये प्राइम वे ऑफर करता है, जैसे कि केसर काजू पिस्ता हो गया और रोज़ बेसिल करके भी इनका एक फ्लेवर है। तो अगर आप थोड़ा यूनिक फ्लेवर चाहते हैं तो आई थिंक वो यूनिक फ्लेवर्स आपको इनके पोर्टफोलियो में देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं अब नेगेटिव्स के बारे में भी, तो जो लैब टेस्ट रिपोर्ट है गाइस उसमें थोड़ा सा प्रोटीन कम पाया गया है, चार ग्राम पर सर्विंग, फोर ग्राम्स पर सर्विंग प्रोटीन कम पाया गया है। देखिए बहुत ज़्यादा तो कम पाया नहीं गया है, पर चार ग्राम भी ठीक ठाक कम होता है। बहुत सारे इंडियन ब्रांड्स तो ऐसे हैं जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं जो एक्चुअल में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोटीन कम प्रोवाइड करते हैं, माल्टोडेक्सट्रिन डाल के बेचते हैं, तो उससे ना कंपेयर करें, पर Q N T as an international brand के हिसाब से हाँ चार ग्राम पर सर्विंग प्रोटीन कम भी एक नेगेटिव मुझे लगता है, जो कि प्योरली मेरे ओपिनियन में है, ठीक है। दूसरे नेगेटिव की अगर हम बात करें तो लेबल, देखिए मेरे पास जो बॉक्स है उसका अमीनो एसिड प्रोफाइल का लेबल गलत है, और क्यू एन टी एज अ बड़ी कंपनी को you know ये सब ध्यान देना चाहिए, लेबल प्रिंट करने से पहले अप्रूवल्स वगैरह पे ध्यान देना चाहिए, जो कि इनका इंडिया में है नहीं जिस हिसाब का लेबल प्रिंट करके दिया गया है। और बात करते हैं तीसरे नेगेटिव के बारे में, तो कार्बोहाइड्रेट पर सर्विंग आपको इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मिल रहा है, six point five zero gram पर सर्विंग मिल रहा है। तो अगर आप कीटो डाइट पे हैं या फिर लो कार्ब डाइट फॉलो करते हैं तो थोड़ा सा ये प्रोडक्ट आपके डाइट प्लान में शायद ना बैठे। तो गाइज़ ये जो है मेरा ओवरऑल रिव्यू हो गया इस प्रोडक्ट के बारे में। देखिए गाइज़ ये जो पूरा रिव्यू है ये पर्सनली मेरे ओपिनियन में है, ठीक है। मैं इसके बेसिस पे कुछ भी क्लेम नहीं कर रहा। मैं हमेशा अपने व्यूवर्स को बोलता हूँ कि मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट आप लोग ना माने, आप लोग प्रोडक्ट मंगवाएं, खुद लैब टेस्ट रिपोर्ट करें, यूज़ करें, आपको कैसा लग रहा है उस बेसिस पे अपना डिसीजन लें। आज का ये पूरा वीडियो सिर्फ और सिर्फ मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन था जो मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट किया है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह ये भी रिव्यू आप लोगों को जेन्युइन ही लगा होगा, और ऐसे ही जेन्युइन रिव्यूज़ और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन देखने के लिए आप ये चैनल सब्सक्राइब करें। बाकी और तो बहुत सारे यूट्यूब चैनल है जिसमें आपके भैया जी लोग ऐसे ऐसे ब्रांड इंडोर्स कर रहे हैं जो माल्टोडेक्सट्रिन मिला के बेच रहे हैं। एनीवेज आप लोग समझ ही गए होंगे, समझदार को इशारा काफ़ी है। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में guys, till then be healthy, take care and जय।